अरे अली, मैंने सुना तुमने पिछले हफ़्ते बहुत बड़ा कंसाइनमेंट क्लाइंट को पहुँचा दिया, वो भी टाइम से पहले।
हाँ।
हमारे कॉन्ट्रैक्टर साहब भी इनकी बहुत तारीफ़ कर रहे थे।
अरे वाह, ये तो बहुत अच्छी बात है। पर ये तो बताओ अली, क्या तुम्हें इतनी भाग दौड़ करके थकान महसूस नहीं हो रही है?
थकान तो होती है, पर जब से मैंने अपने खाने पीने पे ध्यान देना शुरू किया है, मुझमें पहले से ज़्यादा फुर्ती आ गई है। Suhana Safar ट्रेनिंग लेने से मेरी ज़िंदगी बेहतर हो गई है।
ये Suhana Safar ट्रेनिंग क्या है?
तुमने Suhana Safar प्रोग्राम के बारे में नहीं सुना? इस ट्रेनिंग में मुझे सेहतमंद खाना, सामूहिक स्वच्छता, सड़क सुरक्षा नियम, फ़र्स्ट एड, यहाँ तक कि पैसों और बचत से संबंधित ज़रूरी जानकारी भी मिली। ऐसा नहीं था कि ये सब मुझे पहले से नहीं पता था, लेकिन उन्होंने जिस तरह समझाया, वैसे मैंने कभी सोचा ही नहीं था। चलो दोस्तों, पास के ढाबे पर बैठकर इस विषय में और चर्चा करते हैं।
हाँ लग तो रहा है फ़ायदा हुआ है। उस दिन भी तुमने एक झटके में से ढाबे वाले को खाने के पैसे दे दिए थे।
यूपीआई हाँ भाई, पता तो था ही, पर अब इस्तेमाल करना भी आ गया है। यूपीआई के इस्तेमाल से अब मैं घर पर बड़ी आसानी से पैसे भेज देता हूँ और ज़रूरत की चीज़ें भी यूपीआई का इस्तेमाल करके कर लेता हूँ। ट्रेनिंग लेने के बाद से ही मैंने बचत करना भी शुरू किया है। अब मुझे अपने पैसों को लेकर कम चिंता होती है।
लगता है तुम्हें बहुत कुछ नया सीखने को मिला है इस ट्रेनिंग में।
पर इस ट्रेनिंग के बारे में तुम्हें कैसे पता चला?
वो दादरी डिपो की जो कैंटीन है ना, वहीं होती है Suhana Safar की ट्रेनिंग। इसके अलावा तुगलकाबाद में भी ये ट्रेनिंग होती है। और अब तो सुना है कि पियाला में भी हो रही है ये ट्रेनिंग। पहले तो मैं बहुत हिचक रहा था ये ट्रेनिंग अटेंड करने से। मुझे लगा कुछ पैसे मांगेंगे, पर कोई पैसे नहीं लिए, बल्कि अच्छा लंच और नाश्ता दिया। इसके अलावा रोज की ज़रूरत का सामान जैसे रेजर, कंघा, टूथब्रश, साबुन, शैम्पू, मास्क और सैनिटाइजर भी दिया, ताकि हम अपनी स्वच्छता का ख्याल रखें और कोरोना वायरस से बचें।
अरे वाह, ये तो बहुत अच्छा प्रोग्राम लगता है, पर तुम्हें इस ट्रेनिंग में जाने का टाइम कहाँ से मिला?
अरे ये ट्रेनिंग हर रविवार और महीने के दूसरे शनिवार को डिपो पर ही होती है और ज़्यादातर हम उस समय फ्री ही होते हैं। तो मैंने सोचा ट्रक में रहने से अच्छा है कि कुछ सीख ही ले।
तो क्या नया सीखा तुमने?
मुझे फर्स्ट एड किट में मौजूद बहुत सारी चीजों के इस्तेमाल के बारे में नहीं पता था। जैसे ये देखो, क्या तुम्हें पता है ये क्या है और किस लिए इस्तेमाल होता है?
कभी इस्तेमाल नहीं किया। शायद दवाई पीने के लिए होगा।
नहीं, ये आंख साफ करने के लिए है। इसमें पानी भरकर आंख डालकर रखो, इससे आंख में फंसा कचरा निकल जाता है।
मुझे भी इसके बारे में नहीं पता था। इसके अलावा और भी कई चीजें हैं फर्स्ट एड किट में, जिसके बारे में मुझे कोई जानकारी नहीं है, जैसे कौन सी दवाई कब इस्तेमाल करनी है।
फिर तो तुम्हें भी इस ट्रेनिंग में जरूर जाना चाहिए। यहाँ मेरे जैसे कई ट्रक ड्राइवर्स आए, अपनी मुश्किलों के बारे में मैंने बताया और उनके सुझाव भी लिए। पहली बार ऐसा लगा कि कोई है जो हमारे बारे में भी सोचता है। हम सभी ट्रक ड्राइवर्स ने साथ में मिलकर रोड साइन और रोड पे अपनी सुरक्षा के बारे में विचार विमर्श किया। काफी सारे ट्रैफिक सिग्नल्स जैसे लेन बदलने का सिग्नल, तीव्र मोड़ पर लगे हुए सिग्नल आदि के बारे में तो मुझे पता ही नहीं था। अब काफी जानकारी हो गई। पता है, एक truck driver है इसरार। Suhana Safar ट्रेनिंग की मदद से उसका बेटा आज दुबई में काम कर रहा है।
क्या दुबई में? अरे वाह, ये कैसे हुआ?
इसरार ने Suhana Safar ट्रेनिंग ली है, जिसमें हमें ट्रैफिक सिग्नल्स और road safety के ऊपर एक किताब मिलती है। इसरार के बेटे ने यह किताब पढ़ी, सड़क सुरक्षा के बारे में जाना और दुबई में ड्राइवर की नौकरी के लिए हो रही इंटरव्यू को पास कर लिया।
फिर तो मैं भी जाऊंगा इस ट्रेनिंग में तुम्हारे साथ अली। क्या पता हमें भी इसी तरह कोई बेहतर अवसर मिल जाए।
हाँ, मैं भी चलूंगा।
हाँ, जरूर चलना। अगर आप truck driver या हेल्पर हैं तो आप भी Suhana Safar प्रोग्राम से जुड़ें और अपने सफर को बेहतर बनाएं।